हालो स्टूडेंट्स मैं डॉक्टर नस्रीन बानौ आज जो हम टॉपिक डिस्कुस करेंगे वह है क्लासिफिकेशन ओफ टेर्टोफाइटा यानि टेर्टोफाइटा का वर्गी करन जो टर्म टेर्टोफाइटा है यह सबसे पहले हैकल ने दी थी इसको ट्राइब किया था ट फेदर लाइक फाइटा यानि जो प्लांट वो प्लांट जो के फेदर लाइक लीव रखते हैं उन्हें टेर्टोफाइटा फेकल ने कहा था इसका क्लासिफिकेशन के हिस्ट्री काफी लंबी है कई साइंटिस्ट ने इसको क्लासिफाई किया उन्हें से इंपॉर्टेंट ह क्रिप्टोगेमिया और फेन्रोगेमिया के अंदर डिवाइद किया था जैसा के हम जानते हैं क्रिप्टोगेमिया यानि जिसमें के रिप्रोड़क्टिव और्गन या गेमन्स जो होते हैं वो हिडन होते हैं फेन्रोगेमिया में जो कि दिखाई देते हैं क्रिप्टोगेमिया में इन्होंने टेलडोफाइटा को रखा था इसको इन्होंने थेलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेलडोफाइटा में डिवाइट किया था थेलोफाइटा जो थेलस्लाइस प्लांट बॉडी रखते थे जो root-root leaves में divided नहीं होते हैं जितमें उन्होंने अलगी संजाई को शामिल किया था उसके बाद में एंगलर ने 1909 के अंदर ब्रायोफाइटा और टेलटोफाइटा को एंब्रियोफाइटा में रखा था क्योंकि यहां पर ब्रायोफाइटा से एंब्रियो का निर्मान जोता है ब्रूर का निर्मान जोता है वो स्टार्ट होता है उसके बाद में due to discovery of fossil plants the classification of टेलोफाइटा has undergone vast changes in the recent past क्योंकि कुछ जो plant देखे थे इसमें fossil plant देखे थे तो उनमें seed पाए गए थे इनको ही माँना था यह seedless plant है लेकिन उसकी कारण वापस नए तोर पर कई classification दिये सिननर्ट 1935 introduced a new term tracheophyta for a division having sporophyte with well developed vascular tissue tracheophyta trachea मतलब जिसमें vascular bundle present हो टेलोफाइटा से पहले जो plant है ब्रायोफाइटा जो है तो उसमें vascular bundle जो है वो absent होता है vascular bundle यानि xylem और phloem जो की conduction का काम करता है यह अनुपस्थित होता है लेकिन यहाँ पे टेलोफाइटा से जो vascular bundle है वो present होता है according to recommendation of ICN यानि international code of nomenclature the name of each taxon should end with the suffix as follows यह सभी के लिए हम जानते हैं कि एक ही होता है चाहे वो ब्रायोफाइटा हो चाहे टेलोफाइटा हो चाहे प्लांट हो चाहे अनिमल हो जिसे division को हम end करते हैं फाइटा से subdivision को हम करते हैं फाइटिना से class को करते हैं obsida से order करते हैं ales से और family को करते हैं ac अब taxonomic rank जो है classification की सबसे पहले है उसमें kingdom, next division, subdivision, class, order, family, genus और last में उसमें species लिखते हैं according to Eames 1936, Tipo 1942 and others there is a single division the Tracheophyta consisting of four subdivisions उन्होंने एक ही single division माना Tracheophyta को जिसमें Tracheophyta को include किया और इसके चाह सबदिविजन दियें उनके नाम है siloxida, lycoxida, synoxida, anthropoxida and teroxida या इन जो आगे जो सबदिविजन है Tracheophyta को division का दर्जा देकर आगे उनको सबदिविजन का दर्जा दिया तो obsida उनके आगे लगाया Letters Smith 1955 classified the Tejdofaita following ICN nomenclature as follows जो हम detail पढ़ रहे है Smith का classification उसमें इन्होंने Tejdofaita को ICN decomposition के अनुसार इस तरह से divide किया इन्होंने यहाँ पर जो सबदिविजन दिये थे उपर 4 उन्होंने Smith ने इनको division का दर्जा दिया और चार उन्होंने Tejdofaita के division बताए Kingdom Tejdofaita के Silofaita, Lycopaita, Anthropaita and Filicopaita अब इसका हम थोड़ा सा एक चार्ट नूमा classification देखेंगे बाद में हम इस चारों groups के को detail में study करेंगे पहला जो हमने देखा था, Silofaita इसके जो इन्होंने आगे सब division जो दिया इन्होंने तो वो दिया है जो हम इसके के एक्जाम्पल होंगे, order होंगे Silotels and Silophytals Silotels का जो एक्जाम्पल है वो है Silotum और दूसरा जो है दूसरी ग्लास जो है Silophytopsida का है इसमें Silophytals जिसका की एक्जाम्पल होगा राइनिया एंड होर्नियोफाइटों दूसरा लाइकोफाइटा जो डिविजन है उसका एक क्लास जो दी थी रोने इलिगूल ओपसीडा एंड लिगूल ओपसीडा इलिगूल ओपसीडा यानि लिगूल एपसिंट होगा इसको हम आगे जब डिटेल में देखेंगे कि लिगूल एक पत्ती नुमा सनचना होती है छोटी एक पत्ती होती है जो पत्ती के एक्जिल पर बेस पर पाई जाती है तो वो जिसमें अगर पाई जाएगी तो वो लिग्यूल उपसिडा और जिसमें वो अनुपस्तित होगी लिग्यूल एपसिंट होगा उसे कहा है यह लिग्यूल उपसिडा ये लिग्यूल ओपसिडा में है लाइकोपोडियल्स जिसका की एक्जामपल है लाइकोपोडियम और दूसरा हो जाएगा लिग्यूल ओपसिडा का एक्जामपल है सिलेचिनेल्स जिसका की एक्जामपल होगा सिलेचिनेल्स थर्ड जो फाइलम दिया है आर्थ्रोफाइटा इसके अंदर इन्होंने जो class दी है sphenophyllopsida, जिसमें के equisitals order होगा, जिसका equisitum example है और दूसरा दिया था इन्होंनों calomopsida. फूर्थ है philicophyta, philicophyta के अंदर primophilicopsida और eusporangyopsida और proto-leptosporangyopsida और leptosporangyopsida में उन्होंने divide किया था. प्राइमोफिलिक और अपसिडा के अंदर ophioglossils आएगा, जिसका के example ophioglossum है, leptosporangyopsida को इन्होंने marseleals, salveneals and philicals order के अंदर divide किया था. marseleals order का example होगा marselea, salveneals का example होगा salvenia and azola जो के aquatic pteridophyta है, philicals का example होगा dryopteris, pteridium, adiantum and pteris. अब हम detail में जो देखेंगे, division first, sylophyta, sylophyta जो है, यह sporophytic plant body है, इसकी दिखाई देने वाली dominating structure है, वो sporophytic plant body है, sporophytic यानी